Good morning everyone. Current affairs की सीरीज में सिक्स्थ ऑफ अप्रैल पे हम पहुंच चुके हैं और यहाँ पे आज हम द हिंदू और पीआईबी के अंदर अपीयर होने वाली जो न्यूज़ थी उससे कंसर्निंग जो मैप रिलेटेड क्वेश्चन होंगे वो यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। I was not well, that's why I could not provide you the MCQs on map जो कि मुझे सैटरडे संडे को करने चाहिए थे, लेकिन मैंने आपको ये कहा था कि अगर कोई हमारा लेक्चर रह भी जाएगा तो उसको भी हम कवर अप करेंगे और यहाँ पर वो मैप रिलेटेड क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं। This is brief introduction about me. My name is Prince Luthra, All India rank 577 from UPSC CSE 2014 batch. आपका कोई भी डाउट होता है तो आप at the rate Prince underscore Luthra, this is the Telegram address जहां पर आप मुझसे पूछ सकते हैं जो भी आपका प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू को लेकर डाउट है। अब देख लेते हैं जो एरियाज को हम डिस्कस करने वाले हैं, तो 10 एरियाज को हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले टकलामकान डेजर्ट के बारे में जानेंगे, then Shamal winds क्या है, Warm Currents के बारे में लोकेशन इनकी जानेंगे, Pong Dam Wildlife Sanctuary को डिस्कस करेंगे, Danish Sea, Cyclones, Africa, Bulgaria, Jordan और इसके अलावा दूसरे मैप रिलेटेड क्वेश्चन ऐसी जगहों के ऊपर जो कि न्यूज में थी वो हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए, आप में से जो लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए जो दो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करना मस्ट हो जाता है, क्योंकि गूगल प्ले के ऊपर नेटमॉक की जो एप्लीकेशन है इसके ऊपर आपको टोटली फ्री मटेरियल जो है current affairs, current affairs MCQs मिल जाते हैं। और जो NetMock IAS की एप्लीकेशन है यहाँ पर आपको कोर्सेज मिलते हैं, वो कोर्सेज पेड भी हो सकते हैं। If you like them you can enroll in them. Even free courses भी यहाँ पर अवेलेबल है, जिसमें आपको लास्ट वन ईयर के जो Current Affairs के MCQs हैं वो बिल्कुल मंथ वाइज तरीके से एक सिस्टमेटिक वे से पूरा का पूरा कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे मिल जाता है, जिसमें आप एनरोल कराकर उसे सोल्व करना शुरू कर सकते हैं। आप लोगों ने मुझे मैसेजेस भी किए कि सर प्रीलिम्स आने वाला है तो हमें टेस्ट सीरीज के ऊपर, मॉक टेस्ट के ऊपर और साथ ही साथ जो आपकी हंड्रेड डेज टू हंड्रेड डेज की सीरीज है जिसको हम एनरोल कराना चाहते हैं उसके ऊपर डिस्काउंट दो। तो वैसे मैंने पहले बहुत बार आपको डिस्काउंट दिए हैं अलग अलग ओकेजन के ऊपर, फेस्टिवल्स के ऊपर। So because you requested for it, fifty percent discount जो है इसे दोबारा से स्टार्ट कर दिया गया है। प्री फिफ्टी कोड को आप यूज कर लीजिएगा। जिन लोगों ने मुझे मैसेजेस किए थे वो अब आपको इसको एनरोल कराने में बिल्कुल परेशानी नहीं होनी चाहिए। प्री फिफ्टी कोड को यूज कर लीजिएगा। तो जितनी भी आपकी सीरीज हैं, मॉक टेस्ट हो या फिर हंड्रेड डेज टू हंड्रेड डेज की सीरीज है, मिशन 2022 है, 2023 है, वहां पर आप प्री फिफ्टी कोड को यूज, क्योंकि प्रीलिम्स 50 है ये, प्री फिफ्टी कोड को यूज करते हुए फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट ले सकते हैं और जल्दी से इसे आप एनरोल करा लीजिएगा, बिकॉज इसे भी बहुत जल्दी डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा। चलिए चलते हैं आज के टारगेट के ऊपर। सो टारगेट को देख लेते हैं। अगर आप छह क्वेश्चन को करेक्ट कर पाते हैं then of course you will be in the safe zone, और यही आपका टारगेट होना चाहिए कि कम से कम सेफ जोन में तो आपको आना ही आना है। देखिए उससे ज्यादा स्कोर कर पाते हैं अगर तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर सिक्स से कम स्कोर हो जाता है तो आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तभी मैं कह रहा हूं कि देखिए टेन स्कोर करना, नाइन स्कोर करना, एट स्कोर करना, एक्सीलेंट ब्रैकेट में आना, वो तो इवेंचुअली आपको आना ही आना है, लेकिन कम से कम छह स्कोर जरूर करिएगा अगर आप अभी रिसेंटली आपने MCQs को सोल्व करना शुरू किया है। चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
First question talks about Taklamakan desert किस कंट्री के अंदर लोकेट करता है, ठीक है। द हिंदू के अंदर न्यूज थी, इसी वजह से क्वेश्चन बनाया गया। मैं आपको न्यूज बताऊंगा, बट पहले क्या ये मोरक्को में है, चाइना में है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है या फिर सूडान में है, सोचिए। चलिए, तो एक आर्टिकल था द हिंदू के अंदर जिसमें बताया गया था कि how dust can influence moisture transport, increase precipitation, rainfall in which Taklamakan dust is mention. ठीक है, तो ये जो पर्टिकुलर आर्टिकल था जिसमें बताया था कि जो डस्ट होती है वो कैसे ट्रांसपोर्ट को, मॉइस्चर ट्रांसपोर्ट को इन्फ्लुएंस करती है, प्रेसिपिटेशन जो है उसे इंक्रीज करती है, और उसी आर्टिकल के अंदर टकला मकान डस्ट और टकला मकान के बारे में मेंशन किया गया था। ठीक है, so it is located in, where is it? It is in China. B is the correct answer. ठीक है, मैप के ऊपर देखिए एक बार। सो दिस इज गोबी, ये इसके साथ ही है, जिसमें आपको गोबी जो डेजर्ट है ये आपको चाइना में भी फॉल कर रहा है, मंगोलिया में भी है। दिस इज टकला मकान। ठीक है, चलिए नीचे इंडिया है ये, एंड दिस इज चाइना. चलिए इसमें मैं आपको कुछ और इसके रिगार्डिंग फैक्ट्स बता देता हूं। इसे सी ऑफ डेथ भी कहा जाता है, जो टकला मकान है इसे निकनेम के तौर पे sea of death. Sea of death कहने का रीजन यही है क्योंकि ये कहा जाता है कि आप इसके अंदर जा तो सकते हैं लेकिन बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। एक्चुअली टकला मकान जो है ना ये उइगर लैंग्वेज से लिया गया है। आपको याद होगा यहाँ इसी रीजन के अंदर मैंने आपको पढ़ाया था उइगर मुस्लिम्स रहते हैं, तो उन्हीं की जो लैंग्वेज है वहीं से ये शब्द आया टकला मकान, जिसका मतलब होता है you can get in but you can't get out. आप अंदर तो जा सकते हैं लेकिन बाहर नहीं निकल सकते। ठीक है, और इसी पर्टिकुलर फ्रेज की वजह से इसे सी ऑफ डेथ भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए चलते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। Shamal winds blows in which part of the world? तो किस रीजन के अंदर शामल विंड जो है वो ब्लो करती है? Gulf region, Korean peninsula, Australia या फिर नॉर्दर्न यूरोप? सोचिए। चलिए, तो द हिंदू के अंदर ही आर्टिकल दिया था जिसमें शामल विंड्स के बारे में जिक्र किया गया था। So they flow in Gulf region, Gulf region में खाड़ी क्षेत्र के अंदर दे फ्लो, और यहां पर आप उसे मैप के ऊपर भी देख सकते हैं। ठीक है, दिस इज ईरानियन प्लेटू, ये आपके शामल विंड्स हैं। देन अरेबियन डस्ट भी दिख रही होगी एंड इंडियन समर मानसून। तो ये न्यूज़ थी पूरी इस डस्टी रीजन को लेकर, तभी हमने पहले दो क्वेश्चन यहाँ से बनाए थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which of the following is और are the warm currents? तो तीन आपको करंट्स के नाम दिया, आपसे पूछा कि तीनों में से कौन कौन से Warm Currents है, ये आपको बताना है करेक्ट कौन सा है। ब्राजील करंट, क्या ये Warm Current है? अलास्कन करंट, पेरू करंट, बताएं। चलिए देखिए, Brazil current is a warm current, ठीक है। आपका अलास्कन करंट जो है वो भी आपका Warm Current है, अभी मैं आपके ऊपर दिखाऊंगा। लेकिन पेरू करंट जो है it is a cold current. तो आंसर क्या होगा? A will be the correct answer. और अभी देखते हैं Brazil, Alaskan and Peru current को मैप के ऊपर।
यहाँ पे कलर कोडिंग के थ्रू बता रखा है, राइट। तो अगर देखेंगे this is Alaska warm current है, नीचे ब्राजील करंट है, ये भी वार्म करंट है, लेकिन ये आपको परू जो डिफरेंट कलर से है परू करंट, ये आपका कोल्ड करंट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फोर जो है Pong Dam Wildlife Sanctuary को लेकर है, पूछा गया कहां पर ये लोकेट करता है, किस राज्य या किस केंद्र शासित प्रदेश के अंदर ये लोकेट करता है, ठीक है। 27 माइग्रेटरी बर्ड्स की डेड बॉडी मिली है। बेसिकली ये जो बर्ड्स थे डेड पाए गए हैं एक पर्टिकुलर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर, और इसी वजह से न्यूज थी और हमने इसके ऊपर क्वेश्चन जो है वो बनाया है। आपको बताना है कि ये Pong Dam Wildlife Sanctuary जो है लद्दाख में है, हिमाचल में है, अरुणाचल में है या सिक्किम में है, सोचिए। चलिए, तो Pong Dam Wildlife Sanctuary जो है हिमाचल प्रदेश में लोकेट करती है। B is the correct answer. और 27 माइग्रेटरी बर्ड्स जो थे हिमाचल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर डेड पाए गए हैं। ये एक काफी दुखदाई न्यूज थी, लेकिन क्योंकि मैप रिलेटेड जगह न्यूज में थी, क्वेश्चन बन के आ सकता है, ठीक है। तो बी हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। पोंग डैम की लोकेशन जो है एक बार देख लेते हैं। So this is the region, जो ये शेडेड रीजन आपको दिखा रखा है, ये आपका हरियाणा, पंजाब, ऊपर ही आपका हिमाचल है, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number five. Question number five पूछ रहा है Danish Straits connects which of the following sea body. तो दानिश स्ट्रेट जो है वो किन दो सी बॉडीज को कनेक्ट करती है? क्या ये ब्लैक सी और सी ऑफ मरमरा को कनेक्ट करती है, Red Sea Gulf of Aden को कनेक्ट करती है, Baltic Sea and North Sea को कनेक्ट करती है, गल्फ ऑफ ओमान या फिर अरेबियन सी को कनेक्ट करती है। अभी न्यूज थी, आप जानते हैं कि सुएज कैनाल के अंदर ब्लॉकेज हुआ था और इसी वजह से इंडिया और बाकी सभी कंट्रीज भी नए नए रास्ते निकालने की कोशिश कर रही थी, और तभी इस पर्टिकुलर स्ट्रेट का भी जिक्र हुआ था। सम इंपॉर्टेंट स्ट्रेट्स जो थी वो न्यूज में दी गई थी, जिसमें दानिश स्ट्रेट्स का भी जिक्र काफी ज्यादा हुआ था। तो बताएं दानिश स्ट्रेट जो है वो किन दो बॉडीज को कनेक्ट करती है। चलिए एक बार मैप के ऊपर देख लेते हैं। सो, तो यहाँ पे मैप के ऊपर आप देख सकते हैं this is the Baltic Sea and North Sea, और आपका एक चेक पॉइंट है दानिश स्ट्रेट का। तो बाल्टिक एंड नॉर्थ सी जो है इन दोनों को कनेक्ट किया जा रहा है। आंसर क्या हो जाएगा, कहां पर है ये? यस, सी, सी हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। और सुएज कैनाल को लेकर भी क्वेश्चन इस बार बन के आ सकता है, तो ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number six. और क्वेश्चन नंबर सिक्स पे जाने से पहले वंस अगेन आप प्री फिफ्टी कोड को यूज कर सकते हैं, बिकॉज अभी कुछ दिन के लिए ही इसे एक्टिवेट किया गया है। आप लोगों ने ही रिक्वेस्ट करी थी, मुझे भी लगा कि प्रीलिम्स आ रहा है तो इस तरीके से कुछ रखना चाहिए सो that आपको एनरोलमेंट करने में परेशानी ना हो। देखिए एनरोलमेंट करिएगा जरूर, लेकिन जैसे अगर आप मॉक टेस्ट लेते हैं या हंड्रेड डे टू हंड्रेड डेज की सीरीज लेते हैं, उसमें जो असाइनमेंट्स होंगे उसको करिएगा अच्छे से जरूर, बिकॉज वही चीज आपको एग्जाम के अंदर हेल्प करने वाली है। अगर आप हंड्रेड डेज की सीरीज लेते हैं, वहां पर आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, तो आप जब इसको करें तो यही मान के करें कि ये जो चीज है ये आपके एग्जाम में पूछी जाएगी और आपको अभी एक ही बारी में इसे समझ के अच्छे से करना है, ताकि जब एग्जाम में उसके ऊपर क्वेश्चन बन के आता है या फिर जब आप एमसीक्यूज इसके अंदर सोल्व कर रहे होंगे तो यही सोच के करिएगा कि ये स्टेटमेंट्स जो है एग्जाम में घुमा फिरा के पूछी जाएंगी, तो मुझे इसे बिल्कुल अच्छे से करके जाना है ताकि एग्जाम में वो थर्टी थर्टी फाइव एक्स्ट्रा मार्क्स आप ले पाए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number six. Question number six जो है मैच द फॉलोइंग को लेकर है। लेफ्ट साइड पे आपको Cyclones के नाम दिए हैं, राइट साइड पे आपको कंट्रीज के नाम दिए हैं। तितली के सामने दिया है पाकिस्तान, एम्पान के सामने दिया है ओमान, फानी के सामने दिया है बांग्लादेश। सोचिए यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा साइक्लोन जो है और उसकी कंट्री जो है, मतलब किस कंट्री ने, आप जानते हैं कि जो Cyclones होते हैं उनको नाम जो होते हैं अलग-अलग कंट्रीज देती है, तो ये नाम किस किस ने कौन कौन सा नाम दिया? क्या तितली नाम पाकिस्तान ने दिया है, क्या एम्पान नाम जो है ओमान ने दिया है, और फानी बांग्लादेश ने दिया है? सोचिए। चलिए वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से जो नेमिंग है वो कंट्रीज करती है, मैं आपको पूरा यहाँ पे दिखाता हूँ ये नेमिंग किस तरीके से करी जाती है। देखिए ये आपके नॉर्दर्न इंडियन ओशन Cyclones के जो नाम है अलग-अलग कंट्रीज अपनी अपनी लिस्ट देती है। जैसे कि बांग्लादेश ने ओनिल, ओगनी, लिस्ट थ्री में निशा, गिरी, हेलन, चपला, ओकी, फानी ये नाम दिए हैं। इसी तरीके से पाकिस्तान ने फनूस, नरगिस, लैला, नीलाम, नीलोफर, वारदा, तितली, बुलबुल ये नाम दिए। ठीक है, तो ऐसे अलग-अलग कंट्रीज अपने अपने लिस्ट के हिसाब से नाम देते हैं और एक सीक्वेंस से चीजें चलती हैं जिसमें सभी कंट्रीज के जो नाम है धीरे-धीरे कवर होते जाते हैं। जैसे इंडिया का नाम देखें तो अग्नि, आकाश, बिजली, जल, लहर, मेघ, सागर, वायु, ये नाम जो है ये भारत के द्वारा दिए गए हैं। ठीक है, और हमने पीछे देखा था, अगर हम अपने क्वेश्चन पे वापस आए तो तितली नाम पाकिस्तान के अंडर ही था, बिल्कुल ठीक है, और फानी नाम जो था बांग्लादेश के अंडर ही था, ठीक है, लेकिन हमने ओमान का नहीं देखा। ओमान देख लेते हैं कि एम्फान नाम जो है वो क्या ओमान ने दिया है या फिर किसी और कंट्री ने दिया है, वो देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे एम्फान आपको कहीं पे दिखाई दे रहा है, यस, अगर देखेंगे यहाँ पर ये लास्ट में एम्फान जो है ये लिस्ट एट के अंदर है और किसके द्वारा दिया गया है, थाईलैंड के द्वारा। ठीक है, तो ओमान जो है वो इनकरेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। जस्ट अ सेकेंड, हाँ, तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, बी, क्योंकि एम्फान जो है वो थाईलैंड के द्वारा दिया गया, ओमान के द्वारा नहीं दिया गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पूछता है which of the following country या countries share border with South Africa. South Africa के साथ इन तीनों कंट्रीज में से कौन कौन सी कंट्रीज बॉर्डर को शेयर करती हैं? नमीबिया, जाम्बिया, बोत्सवाना। तो जल्दी से बताएं क्या आंसर होगा, फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए एक बार मैप के ऊपर देख ही लेते हैं। नमीबिया, जाम्बिया, बोत्सवाना दिया है यहाँ पे। सो नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा, तो नमीबिया दिख रहा है, जाम्बिया नहीं है, जाम्बिया ऊपर है, देखेंगे अगर आप ये रहा, नीचे जिम्बाब्वे है एंड बोत्सवाना दिख रहा होगा आपको, मोजाम्बिक भी दिख रहा है। और फिर यहाँ पे आपको दो कंट्रीज जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक आपकी स्वाजीलैंड थी, राइट, स्वाजीलैंड याद आ रहा होगा आपको, और दूसरा लिसोतो। लैंड लॉक्ड है दोनों ही, ध्यान रखिएगा, छोटी छोटी कंट्रीज थी साउथ अफ्रीका के अंदर ही एग्जिस्ट करती हैं, साउथ अफ्रीका के बिल्कुल अंदर अगर आप देखेंगे तो, ठीक है, it's they are more like countries within the country. चलिए तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, नमीबिया था, बिल्कुल था, बोत्सवाना था, बिल्कुल था, जाम्बिया था, नहीं जाम्बिया नहीं था, क्या था, जिम्बाब्वे था। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, B will be the correct answer. कुछ दिन पहले मैंने आपको जाम्बिया के बारे में पढ़ाया था, that was a different Zambia.
जाम्बिया विद जी। तो मुझे कमेंट सेक्शन में एक स्टूडेंट ने कहा था कि सर जाम्बिया की जो लोकेशन आपने दिखाई है वो सही नहीं है, बट दो तरीके के जाम्बिया, एक ये जेड वाला जाम्बिया है, एक वो जी वाला जाम्बिया है। तो जब मैंने पुराना पढ़ाया था वो जी वाला पढ़ाया था, ये आज जो आप देख रहे हैं ये जाम्बिया जेड वाला है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोनों ही अफ्रीका के अंदर लोकेट करती हैं, तो ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कि दो तरीके के जाम्बिया एग्जिस्ट करते हैं। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है विच सी या ocean shares border with Bulgaria. Bulgaria के साथ कौन सा सी या ओशन अपना बॉर्डर शेयर करता है? North Sea, Mediterranean Sea, Aegean Sea या ब्लैक सी। अब रिसेंटली जो बुल्गेरियन प्राइम मिनिस्टर हैं वो अपनी फोर्थ टर्म को शुरू कर रहे हैं, इसी वजह से बुल्गेरिया न्यूज में था। लेट्स सी, यहाँ पर एक बार मैप के ऊपर देख लेते हैं। This is Bulgaria, यहाँ पे आपको ब्लैक सी से बॉर्डर टच होता हुआ दिखाई दे रहा है, राइट। अदरवाइज देखेंगे मेडिटेरेनियन नीचे है, आपका एगियन सी भी नीचे है, दूर पड़ जाता है। तो आंसर क्या होगा? द मोस्ट करेक्ट आंसर या द बेस्ट आंसर जो यहाँ पे होगा, बॉर्डर किसके साथ शेयर हो रहा है? ब्लैक सी के साथ। So D is the correct answer. चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर नाइन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन बात करता है which of the following statement is और are correct about Jordan. Jordan को लेकर तीन स्टेटमेंट्स हैं, आपसे पूछें, बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही है, ठीक है। It is situated in west of Iraq, Iraq के वेस्टर्न साइड पे लोकेट करता है। It is situated in south of Syria, Syria के सदर्न डायरेक्शन में ये लोकेट करता है। It is completely landlocked country, completely landlocked country है। सोचें फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए यहाँ पे एक बार इसकी लोकेशन देखें Jordan की। So Jordan, this is Jordan, Saudi Arabia, Iraq इसके वेस्ट में है, बिल्कुल ठीक है। सीरिया के साउथ में है, बिल्कुल ठीक है। और अगर देखेंगे इसको नीचे से, नीचे sea of Aqaba, sea of Aqaba पे ये ओपन होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि it's a landlocked country, landlocked नहीं है। सी ऑफ अकाबा सदर्न डायरेक्शन के अंदर ये सी ऑफ अकाबा को टच करता है, इसकी जो बाउंड्री है वो टच होती है सी के अंदर। चलिए तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट्स थी आपकी, पहली जो दो स्टेटमेंट्स है वो तो ठीक है, लेकिन जो तीसरी स्टेटमेंट है कि ये लैंडलॉक्ड कंट्री है, ये आपकी इनकरेक्ट हो जाती है, क्योंकि 26 किलोमीटर, ज्यादा लंबा स्ट्रेच नहीं है, सिर्फ 26 किलोमीटर ये ओपन होता है गल्फ ऑफ अकाबा के अंदर, ठीक है, जो कि रेड सी के अंदर इसको एक्सेस प्रोवाइड करता है, ठीक है। सो आंसर हो जाएगा आपका बी। पहली जो दो स्टेटमेंट्स हैं they are correct, third one is incorrect, क्योंकि गल्फ ऑफ अकाबा में ओपन होता है जो कि रेड सी का एक्सेस इसको देता है। Jordan प्रिंस जो है उनको अभी हाउस अरेस्ट में रखा गया है, इसी वजह से ये न्यूज थी, लेकिन हमारे लिए वो न्यूज इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन लोकेशन मैप जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, वो जो पर्टिकुलर जगह न्यूज में होती है वो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। आज के लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन बात करता है arrange the following from north to south. North से साउथ में लगाना है। अगर मैप कुछ इस तरीके से है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, आपको नॉर्थ से साउथ में लगाना है। मकाओ है, मनीला है, हो ची मिन्ह सिटी है, बताइए क्या आंसर होगा। चलिए एक बार मैप के ऊपर देख लेते हैं, Macau, Manila and Ho Chi Minh किस तरीके से नॉर्थ से साउथ में फॉल करते हैं।
चलिए, so this is the place. अगर आप देखें थोड़ा सा बड़ा करके इसे, सबसे ऊपर यहाँ पे आपको मकाऊ दिख रहा होगा हांगकांग के बिल्कुल पास में, राइट। थोड़ा सा नीचे आते हैं, यहाँ पे ईस्टर्न डायरेक्शन में जाएंगे तो आपको मनीला दिख रहा है, राइट, फिलीपींस का। अब हम थोड़ा सा वेस्टर्न डायरेक्शन में जाते हैं, थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो आपको हो ची मिन्ह सिटी भी यहाँ पर दिख रही है वियतनाम के अंदर, राइट। तो ऑलरेडी जो तीनों यहाँ पे सिटीज के नाम दिए हैं वो नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन में ही दिए हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा, सी वन टू एंड थ्री। तो मैप बेस्ड क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आपसे पूछे जाएंगे। मैंने आपको दस क्वेश्चन के अंदर दस अलग अलग मैप्स दिखा दिए हैं और I hope अब इससे कंसर्निंग कोई क्वेश्चन या इससे आसपास की कोई जगह पूछी जाती है तो डेफिनेटली आप आंसर करने के लिए केपेबल रहेंगे। दो मिनट के अंदर पूरे लेक्चर को रिवाइज कर लेते हैं और फिर हम प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के क्वेश्चंस जो हैं वो भी एक बार देख लेते हैं। चलिए, सबसे पहले हमारा टकला मकान के बारे में हमारा डिस्कशन हुआ था, डेजर्ट के बारे में। इसका मतलब भी मैंने आपको बताया था, उइगर लैंग्वेज के अंदर क्या होता है जल्दी से बताएं। इसे सी ऑफ, सी ऑफ क्या कहा जाता है ये भी बताइएगा। चाइना के अंदर पाया जाता है, मैप के ऊपर देखिए यहाँ पे, यस, सो यहाँ पे इसे सी ऑफ डेथ कहा जाता है और उइगर लैंग्वेज में टकला मकान का मतलब होता है you can get in but you can't get out, ठीक है। चलिए, इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन हमने कुछ शामल विंड के बारे में जाना था, कहाँ पे ये जो विंड्स हैं ब्लो करती हैं, गल्फ रीजन के अंदर। चलिए, मैप के ऊपर भी दिखा दिया था। देन हमारा डिस्कशन हुआ था वेरियस करंट्स के बारे में, कोल्ड करंट कौन से हैं, न्यूट्रल कौन से हैं, वार्म करंट कौन से हैं। एग्जाम में पहले भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, अब आगे भी पूछे जा सकते हैं। करंट्स नॉर्थ से साउथ, ईस्ट टू वेस्ट, ये भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये जब ये सब चीजें जो हैं आपको तभी पता होंगी जब आप मैप को अच्छे से देखते हैं। ब्राजील और अलास्कन करंट जो थे वो वार्म करंट थे। नाम सुन के लगता है अलास्का का जो रीजन है काफी बर्फीला रीजन है, तो वो करंट तो कोल्ड होना चाहिए, ऐसे लग सकता है। लेकिन इसी तरीके की मिस्टेक्स यूपीएससी आपसे कराने की कोशिश करता है। जैसे अगर आप ऊपर भी देखेंगे, these are the cold place, लेकिन नॉर्वेजियन करंट की बात करें, अलास्कन करंट की बात करें, तो ये जो करंट्स हैं आपके वार्म करंट में आते हैं। नीचे ब्राजील करंट भी आपका वार्म करंट में आता है, लेकिन पेरू करंट जो है वो आपका कोल्ड करंट है। रीजन इसके मैंने आपको ज्योग्राफी में बताए हुए हैं, तो वहां से प्लीज इसे कवर कर लीजिएगा। फिर हमने Pong Dam Wildlife Sanctuary के बारे में डिस्कशन किया था, कहां पे लोकेट करती है, हिमाचल प्रदेश के अंदर, ध्यान रखिएगा। देन नेक्स्ट हमारा डिस्कशन जो था वो हुआ था दानिश स्ट्रेट के बारे में, किन दो को कनेक्ट करती है, बाल्टिक सी एंड नॉर्थ सी एक मेजर चौक पॉइंट है और सुएज कैनाल को लेकर ये सब चीजें न्यूज में थी। प्री फिफ्टी कोड को यूज कर लीजिएगा जो भी चीज आप एनरोल कराना चाहते हैं, मॉक टेस्ट सीरीज हो या फिर हंड्रेड टू हंड्रेड डेज की सीरीज हो, बिकॉज अब टाइम नहीं बचाया जाता। चलिए, फिर हमने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर Cyclones और उनके नाम कौन कौन देते हैं वो मैंने आपको पूरी लिस्ट यहां पर दिखाई थी और इसी लिस्ट के हिसाब से वन बाय वन सीक्वेंस के अंदर नाम रखे जाते हैं। देन साउथ अफ्रीका का बॉर्डर किस किस से टच करता है, बोत्सवाना, नमीबिया, जिम्बाब्वे, लेकिन जाम्बिया उसमें नहीं था।
Then next question में हमारा डिस्कशन हुआ था बुल्गारिया को लेकर। बुल्गारिया किससे बॉर्डर टच करता है? ब्लैक सी के साथ देखेंगे आप, और मेडिटेरेनियन सी देखेंगे या फिर जो आपका आइगन सी है वो नीचे फॉल करता है। Then we discussed about Jordan. Jordan को लेकर हमारा डिस्कशन हुआ था। इसमें मैंने आपको बताया था it is situated on the west of Iraq, बिल्कुल ठीक है, सीरिया के साउथ में है, but it is not land locked, क्योंकि कहां पे गल्फ ऑफ अकाबा में ये ओपन अप होता है जो कि रेड सी के अंदर इसको एक्सेस प्रोवाइड करता है। और फिर फाइनली मैंने आपको सिटीज के बारे में बताया था, Macau, Manila, Ho Chi Minh City, ये नॉर्थ से साउथ में ऑलरेडी दी हुई थी। चलिए चलिए प्रीलिम्स का क्वेश्चन देखें। हो ची मिन सिटी कहाँ पे लोकेट करती है, तो मुझे कंट्री का नाम बताइएगा, मैंने आपको पीछे दिखाया भी था। मेंस के लिए आप आंसर करिएगा what is the relevance of Suez Canal for Indian trade, critically आपको एनालाइज करना है इस चीज को। तो सुएज कैनाल काफी न्यूज में है, लेकिन हमारी ट्रेड के लिए, इंडियन ट्रेड के लिए इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, क्या सिग्निफिकेंस है, वो आपको बताना है और इसे 150 वर्ड्स में क्रिटिकली एनालाइज करना है। अब आते हैं इंटरव्यू के क्वेश्चन के ऊपर। तो आप दिल्ली जाएंगे इंटरव्यू देने के लिए अपना, तो वहां पर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि देखिए आप आए हैं दिल्ली और आप आए किसी राज्य से, मान लीजिए आप राजस्थान से जा रहे हैं, ठीक है, तो मिनिमम कितने स्टेट्स को आपको पास थ्रू करना पड़ेगा दिल्ली तक पहुंचने के लिए। इसमें आपको सोर्स को भी काउंट करना है और डेस्टिनेशन को भी काउंट करना है। मान लीजिए आप केरला से जाते हैं, ठीक है, तो, तो नंबर काफी ज्यादा हो जाएगा। तो ये आपको बताना है वहां पर, क्योंकि कई बार इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड को चेक करते हैं। तो this is going to check your presence of mind कि आप कितना यहां पर आंसर करते हैं। अपने आंसर्स को इन ग्रुप्स के अंदर आप सबमिट कर सकते हैं। मेंस के लिए मेंस का ग्रुप है, इंटरव्यू के लिए इंटरव्यू का ग्रुप है। एंड प्री फिफ्टी कोड को यूज कर लीजिएगा बिकॉज ये ज्यादा दिन के लिए नहीं रहने वाला है। लेकिन मैं ये चाहता हूं कि जो लोग प्रीलिम्स की अच्छे से सीरियस तौर पे तैयारी कर रहे हैं लेकिन अभी तक नहीं एनरोल करा पाए थे, चाहे वो टेस्ट सीरीज हो या फिर हंड्रेड डेज की सीरीज हो, किसी भी रीजन की वजह से, वो अभी इस अपॉर्चुनिटी को यूज करते हुए, लेकिन सिर्फ एनरोल ही नहीं कराना है, एनरोल कराने के बाद जो आपके असाइनमेंट्स हैं, जो आपके वीडियोज हैं, उनको अच्छे से करना भी है, ताकि उसके बाद वो आप थर्टी थर्टी फाइव मार्क्स अपने टोटल मार्क्स के अंदर ऐड कर पाए। चलिए, thanks for watching this video. अपने मार्क्स जो हैं कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा जितना भी आपने स्कोर किया है, और छह अच्छे से ज्यादा किया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो उसे इंप्रूव करने की कोशिश करिएगा। At the same time second time जब आप देखेंगे या थर्ड टाइम देखेंगे अपने नोट्स जरूर बना लीजिएगा। Thank you once again, take care, have a nice day, bye.